नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं NEWSONE11। और इस विश्व कप में बहुत कुछ हुआ। एक तरफ इंडिया ने कई रिकॉर्ड भी बनाए, लेकिन अंततः सेमीफाइनल में उसे हार का सामना करना पड़ा और वर्ल्ड कप से बाहर हो गई। और इसके बाद खिलाड़ियों को लेकर कई आरोप प्रत्यारोप भी लगे, कई लोग समर्थन में भी उतरे और कई लोगों ने खिलाड़ियों का विरोध भी किया। अगर बात केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह की करें तो गिरिराज सिंह ने शुक्रवार को भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की जमकर प्रशंसा करते हुए कहा कि धोनी होना आसान नहीं है। केंद्रीय मंत्री ने ट्विटर पर यह ट्वीट किया और उन्होंने लिखा कि महेंद्र सिंह धोनी बहुत महान खिलाड़ी हैं और उन्होंने क्रिकेट में हिंदुस्तान के लिए बहुत कुछ दिया है। अब बाकी खिलाड़ियों को जरूरत है कि वो महेंद्र सिंह धोनी बनकर दिखाएं। इसके बाद एक सवाल ये उठ रहा है कि क्रिकेट से संन्यास के बाद क्या BJP में शामिल होने जा रहे हैं महेंद्र सिंह धोनी। दरअसल क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद राजनीति की पिच पर अपनी पारी की शुरुआत कर सकते हैं। जानकारों की माने तो कि क्रिकेट को अलविदा कहने के बाद वो भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा के नेता संजय पासवान ने यह दावा किया है कि धोनी भाजपा में शामिल हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि इस संबंध में उनसे काफी समय से बातचीत चल रही है। हालांकि इस फैसले पर धोनी का अधिकार है और वो फैसला लेंगे, लेकिन अभी धोनी ने संन्यास की कोई फैसला नहीं किया है। और इस बीच जो तमाम खबरें निकल कर आ रही हैं उसके तहत हम अगर आपको बताएं तो भाजपा में आने के लिए उनसे बातचीत की जा रही है। असल धोनी ने जिस तरीके से अपना खेल दिखाया और जिस तरीके से वो भारतीय क्रिकेट प्रेमियों के दिल में बसते हैं, और अगर वो किसी पार्टी में भी जाते हैं तो उनका उस पार्टी का कद बढ़ जाएगा। और इसलिए तमाम पार्टी, पार्टी ये कोशिश जरूर करेगी कि अगर महेंद्र सिंह धोनी संन्यास लेते हैं, जिसका कि अभी उन्होंने कोई घोषणा नहीं की है, तो अगर संन्यास लेते हैं तो इसके बाद उनकी अगर राजनीतिक पारी शुरू भी होगी तो वो किस पार्टी से होगी, इसलिए तमाम पार्टियां उनके साथ संपर्क करने की कोशिश में लगे हुई हैं। लेकिन अगर कुछ पूर्व क्रिकेटरों की बात करें जिसमें नवजोत सिंह सिद्धू का नाम आता है, वो राजनीति में आए और आज राजनीति के एक बड़े चेहरे माने जाते हैं। इसके बाद अगर बात कर लें तो कीर्ति झा आजाद, वो भी राजनीति में आए, उन्होंने भी अपनी पारी की शुरुआत की। उसके बाद अगर हाल ही में बात करें 2019 लोकसभा चुनाव में गौतम गंभीर ने भी अपनी पारी की शुरुआत की और वो जीत कर BJP के सांसद बने। लेकिन बड़ा सवाल यही है उठता है कि क्या महेंद्र सिंह धोनी संन्यास लेने के बाद राजनीति की पारी की शुरुआत करेंगे, और अगर करेंगे तो क्या वो पार्टी BJP होगी?
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।